हेलो दोस्तों, Subu n sonu channel में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने दो बहनों की कथा यानी अमावस्या और पूर्णिमा की कथा सुनाने जा रही हूँ। आपको यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक राजा और रानी थे। उनके चार बच्चे थे, दो लड़के और दो लड़कियाँ। दो लड़के बड़े थे और दोनों लड़कियाँ छोटे थे। तो दोनों लड़कों के समय आने पर विवाह कर दिया गया और दोनों लड़कियों का नाम अमावस्या और पूर्णिमा थी। अमावस्या घर का काम कुछ भी नहीं करती थी और पूर्णिमा घर का सारा काम करती थी और वो पूजा पाठ और गौ सेवा भी करती थी। धीरे धीरे दोनों बहनें भी बड़ी हो गई और विवाह योग्य होने पर रानी ने एक दिन राजा से कहा, बेटियाँ अब बड़े हो गए हैं, विवाह योग्य हो गए हैं, अब इनके लिए वर ढूंढना शुरू कर दो। पर अमावस्या के लिए किस, किसी अच्छे घराने के लड़का ढूंढना और पूर्णिमा के लिए साधारण लड़का ढूंढना, क्योंकि इसको तो घर का काम ही पसंद है। रा, रानी के ऐसे कहने पर राजा ने अमावस्या की शादी पड़ोसी राज्य के राजकुमार के साथ तय कर दिया और पूर्णिमा के लिए एक साधारण लड़का ढूंढ लिए और धीरे धीरे उन दोनों की शादी भी हो गई। और जब अमावस्या की विवाह हुआ तब उसको बहुत सारा धन दौलत देकर विदा कर दिया गया और पूर्णिमा को थोड़ा सा ही धन दौलत दिया गया। दोनों ससुराल पहुँच गए। एक दिन की बात है, अमावस्या सोची घर में शिव चर्चा रखूँगी और वो सबको बुलाने भेजी, पर पूर्णिमा को बुलाने नहीं भेजी। तो <clears throat> औरत जब जा रहे थे वो देखे कि पूर्णिमा तो बैठी हुई है। औरत जब जा रहे थे बोलने लगे, पूर्णिमा तू क्यों नहीं जा रही है? तो वो बोली, मुझे बुलाया नहीं गया तो मैं कैसे जा सकती हूँ। तो औरतों ने कहा कि भगवान की कथा है, चलना चाहिए। तो वह चली गई। वहाँ अमावस्या जब पूर्णिमा को देखी तो वो बहुत गुस्सा हो गई और बोली, बिना बुलाए ही तू चली आई और आ ही गई है तो एक कोने में बैठे रहना। और कथा के अंत में सबको प्रसाद दी, पर उसको प्रसाद भी नहीं दी। पूर्णिमा वहाँ रोती रही और भगवान को याद करके रोती रही। और जब घर आ रही थी तो वो रास्ते में विचार की, बच्चे प्रसाद के लिए पूछेंगे तो मैं क्या बोलूँगी।
और मायके चली जाती हूँ तो बच्चों के लिए कुछ लेकर ही आ जाऊँगी। घर में पति और बच्चों से कहकर मायके के लिए रवाना हो गई। रास्ते में एक चबूतरा आया, उसमें एक तुलसी पेड़ लगा हुआ था और एक बूढ़ी माता बैठी हुई थी। वह साक्षात तुलसी माता थे। वह पूर्णिमा से बोली कि तुलसी का पेड़ सूख गई है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दो मैं बेटी, और चबूतरा को थोड़ा साफ कर दो। चबूतरा को साफ करके तुलसी गाछ में पानी दे दी और पूर्णिमा बुढ़िया माता को नहलाकर उनका पाँव पकड़ के चल, चलने लगी। तो तुलसी माता बोलने लगी कि आते समय मुझसे मिल कर जाना। फिर आगे गई तो एक शिव मंदिर के पास बूढ़े बाबा बैठे थे। वो बूढ़े बाबा कोई और नहीं, साक्षात शिव भगवान थे। उन्होंने पूर्णिमा को देखकर बोले कि मंदिर की और चबूतरा की सफाई कर दो। तो पूर्णिमा तुरंत ही मंदिर की और चबूतरे की सफाई कर दी और मंदिर में पूजा पाठ करके आगे चलने लगी। तो बूढ़े बाबा बोले कि आते समय मिलकर जाना। आगे काली माँ की मंदिर आया, वहाँ भी एक बूढ़ी माता बैठे हुए थे जो कि काली माता थे। वो बूढ़ी माता का रूप लेकर बैठे थे। उन्होंने पूर्णिमा को बोला कि तुम मेरे चबूतरे का भी साफ कर दो। तो पूर्णिमा उनको भी मना नहीं की और साफ सुथरा करके उनको नहलाकर उनका चरण स्पर्श करके अनुमति लेकर जाने लगी। बूढ़ी माता उसको बहुत आशीर्वाद दिए और बोले, आते समय मुझसे ज़रूर मिलना। फिर आगे गई, एक नदी आया। एक नदी के किनारे एक बूढ़ी माता बैठी थी। वो बूढ़ी माता गंगा माता थी। गंगा माता देखते ही पूर्णिमा को बोले कि यहाँ नहा कर सब लोग गंदा कर देते हैं और कोई सफाई नहीं करते हैं, क्या सफाई के लिए तुम्हारे पास समय है? पूर्णिमा बोली, हाँ मैं सफाई कर दूँगी। और वो नदी को सफाई करने लग गई और अंत में न जो बूढ़ी माता का चरण स्पर्श करके अनुमति लेकर जाने लगी। तो बूढ़ी माता बोली, बेटी तुम बहुत अच्छी हो, आते समय मिलते हुए जाना। जैसे ही मायके पहुँची, भाई भौजाई उसे देखकर खुश हो गए। बोले, बड़े दिनों के बाद आए हो। भाई भौजाई के हाथ में ये काम में हाथ बटाने लगी और रात को सब मिलकर खाना खा कर सो गए। दूसरे दिन वो ससुराल जाने की बात कही तो भौजाई एक लाल साड़ी और एक थैला पकड़ा दी और फिर आने का निमंत्रण <clears throat> देकर।
उसको गाड़ी में बिठा दिए। रास्ते में सबसे मिलते हुए आई और सब एक एक थैला और बहुत आशीर्वाद दिए। तो इस तरह से उसके पास पांच थैले हो गए। तो मायके जब वो घर पहुंची तो समझ गई कि ये सब भगवान के आशीर्वाद है। उसका घर में धन का अटूट भंडार हो गया। तो एक दिन वो भी सोची कि मैं भी अपने घर में शिव चर्चा रखूँगी, क्योंकि भगवान के आशीर्वाद से मेरे घर में भी इतना सारा धन हो गया। और वो सबको बुलाने भेजी और अपनी बहन के घर भी बुलाने के लिए गई। और जब अमावस्या उसके घर में आई तो देखी इतना धन दौलत हो गया है। तो वो पूछी कि इतना धन तुम्हारे घर में कहाँ से आया? पूर्णिमा ने कहा, बहन तुमने तो शिव चर्चा रखी, मुझे बुलाया भी नहीं और प्रसाद तक नहीं दी। तो मेरे मन में विचार आया कि घर में प्रसाद बच्चे मांगेंगे तो क्या दूंगी, इसीलिए मायके चली गई और वहाँ से कुछ मिला तो बच्चों को लाकर दे दी और रास्ते में जो जो घटना हुई थी वो सारा बता दी। यह सब सुनकर अमावस्या के अमावस्या भी प्रसाद नहीं लेकर जल्दी से मायके जाने के लिए तैयार हो गई। रास्ते में उसे भी पूर्णिमा की तरह तुलसी माता, महादेव बाबा, काली माता और गंगा माता मिले। सबने जानबूझकर उसे भी वही बात कही जो पूर्णिमा से कहे थे, पर अमावस्या ने किसी की बात नहीं सुनी और अपने घमंड से आगे मायके चली गई। जब मायके पहुंची तो भौजाई ने मन ही मन बोली, ये बला कहाँ से आ गई, क्योंकि उसको भी अमावस्या पसंद नहीं थी। तो अब आ ही गई तो ठीक है, ऐसा सोचकर भौजाई ने खाना बनाकर उसको खिलाया और सब रात को सो गए। और सुबह होने पर अमावस्या भौजाई से कहा, मैं ससुराल जाऊंगी। उन्होंने कहा, ठीक है जाओ। तो अमावस्या जब थैला के बारे में कहा तो उन्होंने कहा, तुम्हारे घर पहुंच जाएगा। फिर वहां से रवाना होकर गंगा माता, काली माता, महादेव बाबा, तुलसी माता सबसे मिलकर थैला के बारे में बोलने लगी। तो सबने यही उत्तर दिया, तुम्हारे घर पहुंच जाएगा। जब वह घर पहुंची, उसने देखा पांच थैले रखे हुए थे। वो खुश हो गई, पर जब वह खोलने लगी तो वो देखी कि कोई थैला में पत्थर, किसी में मिट्टी, किसी में बिच्छू निकल रहे हैं। वह रोने लगी और दौड़ते हुए पूर्णिमा के पास पहुंची और सारी घटना उसको बताई।
जब पूर्णिमा <clears throat> ये बात सुनी तो उसने कहा, अपने भाई भोजे का मैं काम करती हूँ और रास्ते में देवी देवता का सब स्वरूप को मैं सम्मान देकर गई। पूर्णिमा ने कहा, कुछ देर नहीं हुआ है, सब ठीक हो जाएगा, भगवान की कृपा तुम्हारे ऊपर भी बरसेगा। तुम तुम तीन सूत्र की ज्ञान ले लो। और वो तीन सूत्र का ज्ञान देने लगी। बोली, एक सूत्र में दया मांगना, दूसरे सूत्र में शिव चर्चा करना, तीसरे सूत्र में एक सौ आठ बार ओम नमः शिवाय का जप करना। इस तरह से अमावस्या भगवान से माफ़ी मांगकर तीन सूत्र का ज्ञान लेकर पूजा पाठ में ध्यान देने लगी और उसका भी मन परिवर्तन हो गया और वो भी भगवान की तरफ ध्यान देकर पूजा पाठ करने लगी। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए।